अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आज आगे क्या होने वाला है सीरीज में आज हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं नाड़ी ज्योतिष विशेषज्ञ सुशील कुमार सिंह के द्वारा की गई कुछ भविष्यवाणियां। सुशील कुमार सिंह के बारे में संक्षिप्त परिचय दे दें कि वो सुप्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य के एन राव के शिष्य रहे हैं और आठ वर्ष की आयु से ही वो ज्योतिष गणना का कार्य कर रहे हैं, ज्योतिष विद्या से संबंधित हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि सुशील कुमार सिंह का जो ज्योतिषी अनुभव है वो कितना विशाल और वृहद है। तो आज के इस कार्यक्रम में उनके द्वारा की गई कुछ भविष्यवाणियों पर हम आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली जो भविष्यवाणी है वो श्री नरेंद्र मोदी के ऊपर सुशील कुमार के द्वारा की गई है और उनका कहना है कि उन्होंने बहुत पहले से ही श्री नरेंद्र मोदी के राजनीतिक ग्राफ के गिरने की भविष्यवाणी कर दी थी और बता दिया था कि 2020 के बाद का जो समय होगा वो बहुत कठिन होगा और 2025 तक का जो समय होगा वो उनके लिए सत्ता में बने रहना बहुत चुनौतीपूर्ण हो सकता है। और इसी के साथ उन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी के बारे में 2008 में ही ये भविष्यवाणी कर दी थी कि वो भारत के प्रधानमंत्री कभी नहीं बनेंगे और उनका राजयोग समाप्त हो जाएगा और उनकी ये भविष्यवाणी सत्य भी हुई। इसी के साथ उनका कहना है कि अमित शाह, नीतीश कुमार और योगी आदित्यनाथ इन तीनों नेताओं के खराब स्वास्थ्य से जुड़े राजयोग उनको दिखाई पड़ रहे हैं, खासकर योगी आदित्यनाथ के लिए, और उनके कुंडली में भी खराब स्वास्थ्य का राजयोग है। लेकिन आदित्यनाथ के पास कुछ ऐसी तांत्रिक शक्तियां भी कार्य कर रही हैं जिसके माध्यम से वो अपनी समस्याओं का समाधान कर ले जाएंगे और स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं हैं उसका भी समाधान वो इन तांत्रिक शक्तियों के माध्यम से कर ले जाएंगे। इसी के साथ साथ उन्होंने दो खान, बॉलीवुड के दो सुपरस्टार्स जैसे कि खान की तिकड़ी के नाम से प्रसिद्ध है, तो उन्होंने दो खान के बारे में भविष्यवाणी की है। उन्होंने नाम तो नहीं लिया है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि दो प्रमुख खान अभिनेताओं का जो जीवन काल होगा वो साढ़े सड़सठ वर्ष का ही होगा और उनके निधन की संभावना भी एक ही साल में बनती हुई दिखाई दे रही है। उनमें से एक गंभीर बीमारी से पीड़ित होगा और दूसरे का भी उसी तरह से निधन होने वाला है। सुशील कुमार का कहना है कि ज्योतिषी का काम भविष्यवाणियां करना है, ना कि उपचार या समस्याओं को हल करना। ज्योतिषी द्वारा किए गए उपाय जीवन की दिशा को बदल सकते हैं, लेकिन सफलता का अंतिम निर्धारण कुंडली और कर्मों पर निर्भर होता है। इस प्रकार उन्होंने विभिन्न हस्तियों के जीवन और उनकी कुंडलियों पर आधारित गहन विश्लेषण और भविष्यवाणियां की हैं, जिनमें से कुछ पहले सत्य हो चुकी हैं जबकि कुछ भविष्य में सत्य होने वाली हैं।
अब उनके द्वारा की गई जो भारत के बारे में भविष्यवाणी है उसको थोड़ा सा विस्तार में आपको बताते हैं। तो भारत के भविष्य के बारे में उनका कहना है कि 2025 मार्च से भारत में राजनीतिक अस्थिरता और आर्थिक संकट की स्थिति उनको उत्पन्न होती हुई दिखाई दे रही है। इस समय देश के भीतर काफी उथल-पुथल रहेगी और आंतरिक राजनीति में बहुत कठिन सम, जो समस्याएं हैं वो आने की संभावना उनको दिख रही है। यद्यपि 2025 के बाद एक संभावित युद्ध भी वो देख रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि भारत इस युद्ध में सीधे तौर पर तो सम्मिलित नहीं होगा, लेकिन आंतरिक हालत खराब होंगे और इस कारण देश की स्थिति बहुत कठिन हो जाएगी। इसके बाद वो 2026 में विश्व युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न होते हुए देख रहे हैं और ये एक बड़े वैश्विक विनाश की ओर भी संकेत कर रही है। इसी के साथ उन्होंने विश्व के जो युद्ध हैं ईरान और इजराइल, उस पर भी अपनी ज्योतिषी गणना प्रस्तुत करते हुए कहा है कि ईरान और इजराइल के बीच एक बड़ा संघर्ष होने वाला है और उनका कहना है कि इस संघर्ष के कारण दूरगामी परिणाम जो हैं वो बहुत ही भयावह होने वाले हैं। इसी के साथ 2026 में वो एक बड़े पैमाने पर वैश्विक युद्ध होते हुए भी देख रहे हैं। ये युद्ध विश्व युद्ध की तरह व्यापक और विनाशकारी होने वाला है, जिसमें कई देशों की भागीदारी होने वाली है। इसी के साथ कांग्रेस नेता राहुल गांधी की कुंडली के अध्ययन करके वो कहते हैं कि वो राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका तो निभाएंगे, लेकिन उनकी कुंडली में प्रधानमंत्री बनने का योग नहीं है। इसी के साथ उन्होंने कांग्रेस परिवार पर किसी श्राप के कारण जो परिवार में अकाल मृत्यु का जो एक सिलसिला शुरू हुआ है उसको लेकर के भी उन्होंने कहा है कि राजीव गांधी की जो मृत्यु एक श्राप की कथा से जुड़ी हुई है, जिसके अनुसार गांधी परिवार के किसी सदस्य के सत्ता में आने की संभावना नहीं है और एक मूर्ति की कहानी उनके परिवार से जुड़ी हुई है जो गांधी परिवार के राजनीतिक जीवन पर एक ग्रहण की तरह दिखाई दे रही है। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा है कि राजनीति में तांत्रिक साधन और बलि जैसे क्रियाकलापों का प्रभाव अब बढ़ रहा है और कुछ लोग विशेष रूप से जेल में बंद व्यक्ति इन तंत्र मंत्र का भरपूर उपयोग कर रहे हैं ताकि वो राजनीतिक लाभ प्राप्त कर सकें। और विशेषकर दिल्ली की राजनीति में तांत्रिक शक्तियों का उपयोग हो रहा है और इसके पीछे अत्यधिक गुप्त क्रियाएं चल रही हैं जिसका खुलासा नहीं हो पा रहा है। इसी के साथ उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय भविष्यवाणियों के अंतर्गत कहा है कि चीन की आर्थिक स्थिति भारत की तुलना में बहुत आगे है और भविष्य में चीन का दबदबा बना रहेगा। भारत को इसके साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन विकास की राह पर भारत की प्रगति चलती रहेगी। उन्होंने जो भी भविष्यवाणियां की हैं वो भारत और विश्व के भविष्य के लिए गंभीर चुनौतियों और संघर्षों की ओर संकेत कर रही हैं। उन्होंने कई जटिल दिलचस्प विषयों पर भी चर्चा की है, जिसमें राजनीति, ज्योतिष की भविष्यवाणियां और तांत्रिक क्रियाओं का वर्णन किया गया है। तो ज्योतिषी सुशील कुमार सिंह के द्वारा नाड़ी ज्योतिष के गुप्त रहस्यों पर कुछ रहस्यमय बातें बताई गई हैं। उनके अनुसार नाड़ी ज्योतिष एक प्राचीन विज्ञान है जिसे भगवान शंकर के द्वारा बनाया गया था और जिसे सप्त ऋषियों ने गुप्त रखा।
ये विज्ञान ताम्रपत्रों पर अंकित था और आज भी केवल कुछ ही लोगों के पास है। सुशील कुमार सिंह का कहना है कि ये विज्ञान इतना गुप्त और सूक्ष्म है कि इसे आज भी बहुत कम लोग जानते हैं और भारत में इसके जो विशेषज्ञ हैं वो 16 से 17 लोग ही हैं, लेकिन इसका गलत उपयोग ना किया जाए इसीलिए इसे अभी तक छिपा कर रखा गया है। उन्होंने बताया है कि नाड़ी सूत्र दो बातों के बारे में जानकारी देना वर्जित समझा जाता है नाड़ी ज्योतिष में। इसमें पहला है गरीबी और दूसरा है आयु, और इसलिए गरीबी और उम्र के बारे में ना बताने के लिए कहा गया है इस विद्या में, ताकि इसका कोई गलत इस्तेमाल ना कर सके। ये नाड़ी ज्योतिष जो ज्योतिष पद्धति है वो एक अद्वितीय प्रणाली है और ये व्यक्ति के जीवन के हर पहलू को सटीक तरह से देख सकती है, जो इसे एक अद्वितीय और विश्वसनीय प्रणाली बनाता है। ज्योतिषी सुशील कुमार सिंह ने अपनी नाड़ी ज्योतिष विधि के अंतर्गत कुछ प्रमुख हस्तियों और राजनेताओं की भविष्यवाणियों का भी खुलासा किया है। सुशील कुमार ने 2026 में एक विश्व युद्ध की भी भविष्यवाणी की है, जिसमें बड़े पैमाने पर विनाश की संभावना व्यक्त की गई है। उनके अनुसार बॉलीवुड सितारों और राजनेताओं के भविष्य से जुड़ी कुछ उनकी जो भविष्यवाणियां हैं वो पहले भी सत्य हो चुकी हैं। सुशील कुमार ने कुछ चौंकाने वाली भविष्यवाणियां भी की हैं। उन्होंने कहा है कि कई प्रमुख हस्तियां और राजनेता भविष्य में गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करने वाले हैं। अमित शाह, योगी आदित्यनाथ और नीतीश कुमार की कुंडलियों में खराब स्वास्थ्य का राजयोग बना हुआ है। इसी के साथ सुशील कुमार ने ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन के तलाक की भी भविष्यवाणी की है। सुशील कुमार ने भारत के बारे में भविष्यवाणी करते हुए कहा है कि 2025 के बाद से देश के आंतरिक स्थितियां और गड़बड़ होने वाली हैं और देश को बाहरी संघर्षों से भी जूझना पड़ेगा। उन्होंने विश्व युद्ध जैसी घटनाओं का भी वर्णन किया है जिसमें भारत की भूमिका हो सकती है। उनका मानना है कि आने वाले वर्षों में भारत और दुनिया के लिए कई बड़ी चुनौतियां सामने खड़ी होने वाली हैं। साथ ही साथ सुशील कुमार ने यह भी कहा है कि अमेरिका जैसे देश तंत्र मंत्र और ज्योतिष सूत्रों में अत्यधिक रुचि रखते हैं और उन्होंने इसे अपनाने की कोशिश भी की है। उन्होंने खुलासा किया है कि कुछ लोग मौत के फॉर्मूले तक बेचने की कोशिश कर रहे थे, यद्यपि ये फॉर्मूले गलत साबित हुए। इन सभी भविष्यवाणियों के बीच सुशील कुमार का मानना है कि कर्म, नियति और ज्योतिषी गणनाओं के माध्यम से व्यक्ति अपने जीवन की दिशा को समझ सकता है। उनका मानना है कि ज्योतिषी सूत्र और तंत्र मंत्र के माध्यम से व्यक्ति अपने भविष्य के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकता है, लेकिन इनका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। उनके अनुसार अमिताभ बच्चन की कुंडली को लेकर वह सबसे अधिक असमंजस में रहे, क्योंकि उनकी उम्र के अनुसार जो उनको संकेत मिले हैं वो बेहद जटिल मिले हैं। उन्होंने बताया कि बच्चन परिवार की कुंडलियों में काफ़ी संवेदनशील समय चल रहा है, विशेषकर अमिताभ बच्चन के जीवन के संदर्भ में, जिनकी उम्र वर्तमान समय में बयासी से पचासी वर्ष के बीच बताई जा रही है।
इसी के साथ सुशील कुमार ने शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की कुंडली को लेकर के भी एक खुलासा किया है और कहा है कि तिरालीस से चौवालीसवां जो वर्ष होगा आर्यन खान के लिए वो बहुत संघर्ष वाला, बहुत कठिन समय होगा। उन्होंने कहा है कि उनके बेटे के जीवन पर बहुत ही नकारात्मक प्रभाव सामने आने वाला है और इसके बारे में खान परिवार को बहुत अच्छी तरह से पता है। यही कारण है कि शाहरुख खान ने तीसरा बच्चा होने की एक तरह से प्लानिंग की, जबकि तीसरे बच्चे को जो उसका जन्म हुआ है उसको सुशील कुमार ने अप्रत्याशित बताया था। लेकिन उनका ये भी कहना है कि ये जो तीसरे बच्चे का जन्म हुआ है वो ज्योतिषी संकेत के कारण हुआ है और कुछ ऐसी घटना है जो शाहरुख खान और उनके परिवार वालों को पता है और ये घटना जो है वो उनके पुत्र आर्यन खान के साथ घट सकती है। इसी कारणवश उन्होंने तीसरे बच्चे के बारे में सोचा है। इसी के साथ मुकेश अंबानी के बारे में सुशील कुमार का मानना है कि मुकेश अंबानी को ज्योतिषी ज्ञान और तंत्र मंत्र का बहुत अच्छा ज्ञान है और अंबानी के साथ कई ज्योतिषी और तांत्रिक अभी जुड़े हुए हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि इतनी बड़ी शख्सियतों को अपने भविष्य और व्यापार से जुड़े सभी पहलुओं की जानकारी रहती है। यद्यपि सुशील कुमार ने यह भी कहा है कि वो इसे लेकर पूरी तरह से सुनिश्चित नहीं है, लेकिन संभावना है कि अंबानी इस तरह के परामर्श से जुड़े रहते हैं। तो दर्शकों, आज के इस एपिसोड में हमने आपको सुशील कुमार के द्वारा की गई कुछ भविष्यवाणियों से अवगत कराया है। आपको बता दें कि सुशील कुमार का जो ज्योतिषीय जो अनुभव है वो जब वो आठ वर्ष के थे तभी से वो इस विद्या से जुड़े हुए हैं और यही कारण है कि उनका जो ज्योतिषी अनुभव है वो अन्य ज्योतिष वेत्ताओं के अनुपात में अधिक है। तो दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। मिलते हैं एक और अंक में, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। धन्यवाद।